दोस्तो नमस्कार आजम आ गए हैं चम्बल के पुल पर ये है चम्बल का उधी मूड बाला पुल इस पुल पर इतना ज्यादा प्रेसर है कि ये पुल हर साल जरूर मेंटेनिस पर आ जाता है क्योंकि आसपास कोई पुली नहीं है क्योंकि आपने देखा होगा एक पुल उधर आगरा की तरफ है और दूसरे पुल यहां पर है तो इस पुल पर जो आबागमन है वो बहुत ही ज़्यादा वस्ता में होता है कि जो सामने आप पुल देख पा रहे हैं ये रेलबे का पुल है ये अभी कुछी समय पहली बनाए गया है तो ये काफी अच्छी कंडिसन में ह लेकर ये पुल जिस पर आप चल रहे हैं जिस पर हम चल रहे हैं ये काफी अधा पुराना है तो मेरे असाब से तो यहां पर नई पुल का निर्माड कार होना ही चाहिए क्योंकि साल में लगबग एक से दू मेने इस पुल पर आवागमन बंद रहता है या फिर बड़ी गाडियों का आवागमन बंद रहता है उस समय जो यात्री हैं उनको काफी अधा समस्याओं का सामना करना पड़ता है और पैदल यात्रा करनी पड़ती है इस पुल को क्रोस सारे पुल बन गए है एक जमाने में इसके पास ये ताज था सबसे उन्चे पुल होने का तो दोस्तों अभी हम यात्रा कर रहे हैं भिंड से उधी मोड की तरफ और उधी मोड इसके बहुत ही पास में है अगर आप यूपी से एमपी की तरफ जाएंगे उधी मोड से एमप पैट्रॉल का भाव है उसमें लग बग आठ से दस रुपए का अंतर रहता है तो उस पैट्रॉल पर पैट्रॉल और डीजल की बिक्री बेहिसाब होती है क्योंकि जो एमपी से आता है वो भी यहां से अपनी टंकी फुल करके जाता है उसके बाद आता है पुल तो हम उसी के उपर से होके कुजर रहे हैं काफी पुराना पिल है और काफी इसने सपोर्ट किया है इस छेत्र को और नीची है यह विसाल का चंबल नदी चंबल सेंचुरी जिसमें घडियाल एलिगेटर और टर्टल को पाला गया है तो दोस्तों आप लोग यहां पर कब आई थे आपने जेहन मंदरी के दरसिन किये हैं वो भी हमें कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं बागी जो रोड है इसकी हालत इतनी ज्यादा खराब है कि क्या कहने यहांपर ट्रक और डंपर गिट्टी से बरे हुए इतना ज्यादा निकलते हैं कि इस रोड की जो हालत है वो बिलक आप मंदर देख पा रहे हैं यह विसाल काये और खूबसूरत जहन मंदर है यहांपर अक्सर भक्तों की भीड लगी रहती है तो दोस्तों अभी हम MP क्रोस करके और चंबल क्रोस करके यूपी में आ गई हैं बागी रोड का हल तो आपको देखी रहा होगा